नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि सीजी व्यापम टॉपर आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए योगेंद्र साहू क्लासेस ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और सीजी व्यापम टॉप करने वाले योगेंद्र सर सीजीपीएससी और सीजी व्यापम के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu classes app to be the best, learn from the best.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Yogendra Sahu classes first rank को और करें अपने सीजी व्यापम सीजीपीएससी का सपना साकार। Download the app now.
नमस्कार दोस्तों, आज हम छत्तीसगढ़ी विशेषण के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, विशेषण क्या होता है? जिस शब्द से संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता का बोध हो उसे विशेषण कहते हैं। सामान्य भाषा में समझिए कि अगर आप किसी वस्तु, किसी व्यक्ति, अगर उसकी विशेषता बता रहे हैं, सबसे आसान उसकी तारीफ कर रहे हैं, ठीक है, उसका गुण बता रहे हैं कि ये ऐसा है, ये ऐसा है, तो ये उसकी क्या हो गई, विशेषता हो गई। मतलब किसी वस्तु या व्यक्ति की विशेषता बताना ही उसको विशेषण कहलाता है। ठीक है, जैसे उदाहरण देख सकते हैं, यहाँ टूरी मन बैठे हैं, ठीक है, ये सामान्य एक वाक्य हो गया। अब यहाँ बोल दिया यहाँ दो टूरी मन बैठे हैं, मतलब यहाँ पे टूरी की विशेषता बता दिया कि वहाँ टूरी की संख्या कितनी है, दो है। यहाँ और, और बोल सकते हैं, देखिए गीता एक टूरी है, मतलब गीता के बारे में बता दिया, गीता एक, अ, वो भी है, ग्रंथ भी है, है ना, गीता, महाभारत, ये सब ग्रंथ है, बट यहाँ पे उस लड़की का नाम मेंशन कर दिया कि गीता एक टूरी है, तो गीता एक सुग्घर टूरी है, मतलब हम अब टूरी मतलब गीता की विशेषता बता दी कि वो कैसी टूरी है, सुग्घर टूरी, मतलब सुंदर टूरी है। ठीक है, तो ये उसकी विशेषता बता दी है। ठीक, और है एग्जाम्पल देखिए, राधा वोकर बेटी आए, अर्थात ये नॉर्मल शब्द है, राधा होकर बेटी है। अब देखिए राधा होकर दुलारी बेटी है, तो हम लोग उसकी बेटी का क्या बताएंगे, दुलारी मतलब उसकी प्यारी, उसकी प्रिय बेटी है, है ना, तो ये उसकी बेटी की विशेषता बता दी। ठीक है, तो ये क्या हो गया, विशेषण। ठीक, तो यहाँ पे विशेषण शब्द अगर आपसे पूछे तो यहाँ कौन सा होगा, गीता एक टूरी है तो सुग्घर, यहाँ पे सुग्घर एक विशेषण हो जाएगा। राधा होकर बेटी है तो यहाँ पे हम लोग दुलारी लगाते तो दुलारी विशेषण हो गया। ठीक है, और देखिए मोहन के हाथ में घड़ी हवय, ये नॉर्मल वाक्य है। अगर हम मोहन के हाथ में लंबा घड़ी है तो घड़ी की विशेषता बता दिए कि वह कैसी है, घड़ी लंबी है, लंबा है। ठीक है, नेक्स्ट है वो हा बने आदमी आए, मतलब उस व्यक्ति के बारे में बता रहे कि हाँ वो आदमी बने हैं। अब उसके बारे में विशेषण विशेषता अगर बताएं तो वो हाँ बने मिलनसार आदमी है, मतलब मिलनसार क्या है, उस आदमी की विशेषता है, ठीक है। तो ये ऐसा होता है विशेषण, ठीक है। नॉर्मल जो हम लोग आम बोलचाल की भाषा में प्रयोग करते हैं, किसी की विशेषता बताते हैं, उसे ही विशेषण कहते हैं, ठीक है। कोई बड़ा एकदम टफ टॉपिक नहीं है, ठीक। अब इसके प्रकार देखिए, विशेषण के पांच प्रकार होते हैं, ठीक है। हम एक एक करके उसको देखते हैं। एक होता है सार्वनामिक विशेषण। अब ये क्या है, नाम पे मत जाइएगा, सार्वनामिक इतना लंबा चौड़ा नाम है तो ऐसा कुछ नहीं है, एकदम इजी है। सर्वनाम जो विशेषण के रूप में प्रयुक्त होता है, जैसे सर्वनाम में क्या होता है, यह, वह, वो, इसका, उसका, ये यूज़ करते हैं ना, वैसे वैसे ही उसको छत्तीसगढ़ी में यूज़ करते हैं, उसे ही सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे ये हा, वो हा, ऐसन वैसन, कैसन, ए। जैसे एग्जाम्पल देखिए, ये हा मोर घड़ी आए। अब घड़ी की विशेषता बता रहे कि ये क्या कर घड़ी है, मतलब ये हा मोर घड़ी है, मतलब मेरा है, ठीक है। वो हा तोर टूरा आए, मतलब टूरा के बारे में बता दिया कि वो हा कौन टूरा, वो टूरा हा तोर आए, मतलब उसका लड़का है, ठीक है। कैसन आदमी आए, कैसन आदमी आए, मतलब आदमी को बोल दिया कि कैसा है ये आदमी, ठीक है। तो ये आदमी के बारे में बता दिया, उसकी विशेषता है समझ ले, तो वो है सार्वनामिक विशेषण कहलाता है। कौन सा? सार्वनामिक विशेषण, ठीक है। अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए तो इसमें विशेषण क्या है, यही पूछा जाएगा, ठीक है। तो विशेषण आपको ध्यान रखना है कि हम किसी चीज़ की, जैसे यहाँ पे घड़ी की बता दिए, उसके टूरा के बारे में बता दिए, आदमी के बारे में बता दिए, ठीक है। इसे आप आसानी से बता सकते हैं कि उसकी विशेषता क्या बताना चाह रहा है, ठीक, यहाँ से आप पकड़ सकते हैं, ठीक। फिर नेक्स्ट है ऐसने कैसे काम चलही, ठीक है। इस टाइप के वर्ड हैं, ऐसने कैसे काम चलही, मतलब काम के बारे में बोल रहे हैं, है ना, कि ऐसे कैसे चलेगा, ठीक। नेक्स्ट है ए मनखे सरल स्वभाव के आए। अब ये ए मनखे के बारे में बोल दिया, ए मनखे सरल भी बोल दिया, स्वभाव देखो सरल भी यहाँ पे एक विशेषता हो गई उसकी, ठीक है। ए भी हो गया, मतलब उस व्यक्ति, पर्टिकुलर व्यक्ति के बारे में बोल रहे हैं और उसके स्वभाव के बारे में बोल रहा है कि वह सरल है, तो यहाँ पे दो विशेषण हो गया, ठीक है। वह अगर एग्जाम में पूछेगा तो एक ही दे के पूछता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये सार्वनामिक विशेषण हो गया, ये हा वो हा, ऐसन कैसन वैसन, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है गुणवाचक विशेषण। अब ये इसको पहचानना बहुत ही आसान होता है। अगर हम किसी वस्तु, व्यक्ति, संज्ञा, सर्वनाम के गुण, धर्म, स्वभाव का बोध करें, जैसे जैसे आ, उसके गुण किस प्रकार के, जैसे काल पे आधारित हो सकते हैं गुण, कैसे नया, पुराना, ताज़ा, जैसे नवा, पुराना, ताज़ा, जुन्ना, जो भी है, उस काल को, उसके काल को दर्श प्रदर्शित करें। जैसे ए हा नवा जूता है, हाँ मैं ताज़ा सब्जी खाहूँ, ठीक है, ओ हा पुराना कपड़ा आए, ठीक है। इस प्रकार का मतलब बोध होता हो, जिससे जूता की विशेषता पता चला कि वो नया है, सब्जी की विशेषता पता चला कि वो ताज़ा है, ठीक। तो इस प्रकार का जाए, मतलब सब्जी का गुण क्या है, वो ताज़ा है, जूते का गुण क्या है, वो नया है, कपड़े का गुण क्या है कि वो पुराना है, ठीक है। तो इस प्रकार का हो तो उसके गुण को बता रहे हैं, ठीक। फिर देखिए पीला, नीला, लाली, करिया, हरिया, हरियर, ये सब ये सब के कलर, रंग भी आते हैं, गुणवाचक विशेषता है ना, गुणवाचक विशेषण में आते हैं। जैसे ए हा करिया जामुन है, अब जामुन को बता दे कि ये करिया है। मोर कपड़ा पियर रंग के है, पीला को पियर बोलते हैं छत्तीसगढ़ी में, तो मोर कपड़ा पियर रंग के है, मतलब कपड़े की विशेषता बता दिए कि कौन सा रंग है, पियर रंग है, ठीक है। उसी प्रकार जैसे दशा बता दिए, मोटा, दुबला, पतला, जैसे मोटालू, दुब्बर, गीला, सूखा, तो यह मोटालू आदमी है, ये आदमी अब्बर दुब्बर है, मोर कपड़ा गीला है, मोर कपड़ा सूखा है, तो कपड़े की विशेषता बता दिए ना कि गीला है, सूखा है, आदमी दुब्बर है, कैसा है, उसकी विशेषता बता दिए, ठीक है। तो ये सब क्या हो गया, गुणवाचक विशेषण, ठीक है। और उसका एक और है बने सुघर, मतलब उस आदमी के बारे में बता दे कि वो बने आदमी है, गीता सुघर टूरी है, वह पापी इंसान है, मोर कपड़ा गोल है, मोर जूता लंबा है। इस प्रकार से जो प्रोनाउंस करेंगे ना, किसी चीज़ की विशेषता अगर आप कहीं पे दिख रही है तो बस उसके विशेषण को पहचानना है कि ये कौन से वाचक है। अगर उसका गुण पता चल रहा है तो गुणवाचक है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, तो ये हो गया दो, कौन कौन से, एक तो है सार्वनामिक विशेषण और गुणवाचक विशेषण, ठीक। अब देखते हैं संख्यावाचक विशेषण। संख्यावाचक विशेषण ये दो प्रकार के होते हैं, एक निश्चित संख्यावाचक और एक अनिश्चित संख्यावाचक। कैसे निश्चित संख्या का बोध होगा, जैसे दस झन टूरी, तीन ठन गाड़ी, चौगुना आदमी, मैं आठों पहर जगत रहे हूँ, ये हम और दसवां आगमन आए, पचास रुपया। मतलब ये क्या है, ये जो नंबर है ये फिक्स है ना, तीन चार चौगुना आठों दसवां, ये फिक्स्ड है, मतलब फिक्स्ड संख्या है, है ना। तो ये संख्या मतलब बता रहे हैं टूरी कितना है, दस है, गाड़ी कितना है, तीन है, आदमी कितना है, चौगुना है, पहर कितना पहर जाएगा वो आठों पहर, कितना आगमन हुआ दसवां, मतलब उसकी निश्चित संख्या बता दिए तो वह निश्चित संख्यावाचक। और अनिश्चित संख्या में क्या होता है कि टूरी के बारे में बताने, जैसे संख्या का बोध अनिश्चित होता है, जैसे कुछ टूरी आए, हम लोग को निश्चित नहीं पता कितने टूरी लोग आए थे, कुछ टूरी लोग आए थे, ठीक है। यहाँ पे बता दिए तीन ठन गाड़ी है, तीन ठन गाड़ी, तो यहाँ पे बता दे कई ठन गाड़ी, मतलब बहुत सारी गाड़ियाँ, ठीक, उसके बारे में बताया, निश्चित फिक्स्ड नहीं है, ठीक है। यहाँ पे चौगुना आदमी आए रहे, ये बोल रहे हैं, यहाँ पे बोल रहे हैं अब्बड़ आदमी आए रहे, अब वहाँ पे निश्चित चौगुना बता दिए, निश्चित एक बता दिए, है ना, आ, संख्या बता दिए, यहाँ पे अब्बड़ बोल दिए उसको, ठीक, तो वो अनिश्चित हो गया। वैसे बिक्कट रुपया, यहाँ पे यहाँ पे बोल रहे हैं पचास रुपया एक निश्चित संख्या है, यहाँ पे बिक्कट अकन रुपया या बिक्कट रुपया ये बोल दिए तो ये क्या हो गया, अनिश्चित संख्या, ठीक है। तो ये बहुत ईजी है पहचानने का, निश्चित है, फिक्स्ड है, संख्या दस ग्यारह बारह, और अनिश्चित है मतलब कुछ थोड़ा बहुत अब्बड़ बिकट इस टाइप का आएगा, ठीक। फिर देखते हैं परिमाण बोधक।
परिमाण बोधक विशेषण और एक होता है तुलनात्मक विशेषण। परिमाण बोधक क्या है? जहाँ माप तौल की बात हो। माप तौल मतलब परिमाण, मान मतलब माप तौल, ऐसे याद रखना, मान मतलब माप तौल। तो जहाँ माप तौल की बात हो, जैसे दस किलो, सात किलो, दस लीटर, बहुत ही इस टाइप का होता है। जैसे परिमाण भी दो प्रकार के होते हैं, जैसे संख्यावाचक है निश्चित और अनिश्चित। निश्चित वाला कैसे कि दस किलो चावल, मैं दस किलो चावल लेने जा रहा हूँ, दस किलो चावल, दस लीटर पानी, सात सात किलो घी, इस टाइप इस टाइप से आप बोल सकते हैं, ठीक है। और अनिश्चित परिणाम तो परिमाणवाचक क्या होता है? थोड़ा बहुत चावल, मतलब उसको पता नहीं है, फिक्स्ड अमाउंट पता नहीं है, तो चावल, घी, तो ये सब क्या है जिसको हम लोग माप तौल सकते हैं। अगर उसको फिक्स्ड वाले में बोल दें कि दस किलो, पाँच किलो चावल, घी, तेल, नमक, दलिया, मिर्ची, जो भी है उसको बोल दिए तो फिक्स्ड अमाउंट हो जाएगा वो नाप तौल वाले में, ठीक। और अब फिक्स्ड होगा कि कुछ चावल, थोड़ा सा मिर्ची, थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा ये, थोड़ा सा वो, तो वो जो हो जाएगा माप तौल के ले रहे हैं, थोड़ा बहुत ले रहे हैं, तो वो अनिश्चित परिमाणवाचक, ठीक है। ठीक, अब देखते हैं तुलनात्मक विशेषण। तुलनात्मक विशेषण भी मतलब जब तुलना करते हैं एक दूसरे का, जैसे वो हाँ अच्छा बोलते, क्या बोलता है वो? अच्छा बोलता है, ठीक है। अब उसकी विशेषता बता रहे हैं कि वो बोलता है तो अच्छा बोलता है, ठीक। अब उसको बोल देंगे नहीं नहीं, एक कोई और मतलब वो हाँ बहुत ही अच्छा बोलते हैं, ठीक, बहुत अच्छा बोलते हैं, ठीक ठीक है। उसका बोल दे कि हाँ अच्छा तो बोलता है पर बहुत अच्छा बोलता है, तो उसकी तुलना कर दिए, ठीक है। अब ये हो गया वो हाँ बहुतेच अच्छा बोलते हैं, नहीं नहीं वो बहुत नहीं बहुतेच अच्छा बोलते हैं, मतलब उसके बारे में विशेषता ही बता रहे हैं कि अच्छा बोलता है बट बहुत अच्छा बोलता है, बहुत अच्छा बोलता है, मतलब उसकी तुलना कर रहे हैं, ठीक। तो एक दूसरे से कंपेयर करना उसी को बोलते हैं, ठीक है। वैसे ही गीता सुघर आए, गीता बहुत सुघर आए, गीता बहुत सुघर आए, इस प्रकार से अगर आएगा तो वह क्या होगा? तुलनावाचक, ठीक है। आपको समझ आ जाएगा क्वेश्चन देख के कि कौन सा विशेषण है, ठीक। अब कुछ विशेषण शब्द हैं, जैसे छत्तीसगढ़ी में विशेषण शब्द क्या है? बने सुघर को क्या बोलते हैं? अच्छा। बड़े रोट बड़की मतलब होता है बड़ा या बड़की, छोटे छोटका छोटकी, छोटा या छोटी होता है, ठीक है। नान, अगर आप छत्तीसगढ़ी छत्तीसगढ़ी लैंग्वेज जानते हैं या छत्तीसगढ़ी हो उससे बिलोंग करते हो तो आपको ये सब पता होगा, ठीक है। नहीं पता होगा कुछ कुछ पढ़ सकते हैं, जैसे कुछ कुछ वर्ड थोड़े से अलग होते हैं जो छत्तीसगढ़ी में भी नहीं पता होते, तो उसे आप, आपके पास वर्ड पावर जितना होगा ना उससे आपको जल्दी बनेगा, ठीक है। तो जैसे ये लाम हो गया, लाम को लामा बोलते हैं, लंबा को बोलते हैं लाम, लामा, ठीक। नन्हा छोटा को बोलते हैं नान, नान है ननकी, पीला को बोलते हैं प्यूर, पिंवरा, पीरी, काला को करिया, गर्म को तात, थोड़ा को थोड़े, थोड़िक, और सच को सिरतोन, सच्ची, इस टाइप का जो वर्ड है उसे आप एक बार ध्यान में रखिएगा, ठीक है।
फिर छत्तीसगढ़ी विशेषण निर्माण के कुछ नियम हैं, जैसे विशेषण का निर्माण शब्द के अंत में प्रत्यय लगने से होता है, जैसे ई, ए, हा, उ, ओ, आहू, मतलब ये सब ना जो मैंने अभी जो पांच प्रकार के विशेषण बताए हैं, है ना, पांच विशेषण बताए हैं, उसे आप वीडियो को पॉज करेगा, उसे फिर से रिवाइज करेगा, फिर से देखिएगा, फिर ये ब-, ये इसको पढ़िएगा, ये आपको समझ आ जाएगा। इसको एकदम रटने की ज़रूरत नहीं है, बस ये बता रहा है कि जैसे ई प्रत्यय लगाने से क्या हो गया, धर्म हो गया तो धर्मी हो गया, गुण से गुणी हो गया, सोन से सोनहा हो गया, तेल से तेलहा हो गया, ठीक है। इस प्रकार का जो वर्ड होता है ना वो विशेषण होता है, ये बताना चाह रहे हैं, ठीक है। ई से हो गया जैसे शहर हो गया तो शहरिया, रतनपुर है तो रतनपुरिया, ठीक। चूर और सुर प्रत्यय लगाने से क्या होगा, कौन सा विशेषण का निर्माण होगा, नून है तो नूनचूर हो गया, आमा है तो अमसूर हो गया, अमचूर हो गया, ठीक है। गवई ऐसन, ऐसन, ऐसन लगा के भी, अ, प्र-, विशेषण बनाया जाता है, जैसे गवई ऐसन, गवई असन, गवईसन, ठीक, गांव सा। सर्वनाम बनने, सर्वनाम से बनने वाले विशेषण भी बताया गया है, जैसे मोर असन, मोर असन, मोर अस, मोर जैसा, मुझ जैसा, ठीक है। ये बस बता रहा है कि ऐसे शब्दों को विशेषण बनाया जाता है, ठीक है। अगर क्वेश्चन और क्वेश्चंस की बात करें तो क्वेश्चन वैसे ही पूछता है, जैसे गीता बड़ सुघर आए, तो इसमें, अ, विशेषण कौन सा है, या अंडरलाइन करके दे देगा सुघर इसमें क्या है, विशेषण है, संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा है, इस प्रकार से दे देगा, ठीक है। तो अगर आप वो जो एग्जाम्पल्स हैं जो मैंने ऊपर बताया उसे आप पढ़ेंगे तो उसे भी बन जाएगा, ठीक। फिर इसमें और देख सकते हैं, जैसे काला रंग के लिए बिरबिट प्रकार रंग का, बिरबिट शब्द का प्रयोग करते हैं, जैसे वह करिया है, करिया आदमी है, ठीक है, बोलते हैं वह बिरबिट करिया है, मतलब बहुत ज़्यादा करिया, बहुत ज़्यादा, ठीक है। लाल रंग के लिए टुक, ललहू, ललकल, लकलक, ठीक है, इस प्रकार का वर्ड। सफ़ेद के लिए पंडरा, छक छक, मतलब एकदम साफ सुथरा, उसके लिए बोलते हैं। पुल्लिंग और स्त्रीलिंग के लिए पंडरा घोड़ा, पंडरी घोड़ी, डरपोकना, डरपोकनी, करिया बेला, कारी गाय, करिया गाय, इस प्रकार का बोलते हैं ना, उसी को बोल रहे हैं, ठीक है। ये कुछ एक, मैं बस आपको डाल दी हूँ ताकि आपसे और कुछ ना छूटे। इतना करेंगे तो आपसे सारे क्वेश्चंस बनेंगे, तो इतना करिए, रिवीजन कीजिए, ठीक है। Thank you.
नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। हमर योगेंद्र सर ह केंद्र और राज्य सरकार में सफल हुए हैं। 2018 में हमारे छत्तीसगढ़ में द्वितीय स्टार रहे हैं। 22 में हमारे छत्तीसगढ़ में पहला नंबर आए। योगेंद्र सर ह अपन सरकारी नौकरी ला छोड़ के लइका मन के भविष्य पर पूरी तरह समर्पित है। का सरकारी नौकरी करना चाहत हो तो युगल तो Yogendra Sahu classes या डाउनलोड करो अउ आज से अपन तैयारी चालू रखो। अउ एकर मन के यूट्यूब चैनल ला सब्सक्राइब करे बर झन भुलाहू। धन्यवाद, नमस्कार।